अभी जब मैंने आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन की बिल्ड करी थी ना थर्टी सिक्सटी के साथ, जिन्होंने देखी इस वीडियो के बाद देख लेना, तो उस वीडियो में हमने Z690 use करा था, क्योंकि उस टाइम पे Z690 ही हमारा जो Motherboard था ऑफिशियली लॉन्च हो रखा था। बट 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 अब हमारे पास b660 chipset के Motherboard आ चुके हैं with LGA 1700 socket। अब जिसको नहीं समझ में आया सॉकेट वॉकेट का सिस्टम, तो जो intel का लेटेस्ट प्रोसेसर है ना वो LGA 1700 socket support करता है, जहां पे प्रोसेसर लगता है बेसिकली। तो अब बिल्ड तो आनी है चैनल पे आगे कोई ना कोई पीसी बिल्ड आएगी, और अगर बजट पीसी बिल्ड होगी तो बजट सेगमेंट के Motherboard की इंफॉर्मेशन देनी बहुत जरूरी है आपको। तो आज हमारे पास MSI Mag B660M Mortar Wi-Fi DDR4। तो जैसे इसके नाम से पता चल गया ये हमारा वाईफाई वाला Motherboard है। तो जो हमारे Z690 chipset के Motherboard आते हैं वो 50-60 की रेंज में आते हैं, तो डेफिनेटली ये हमारा 20-25 की रेंज में होगा। देखो मैं कंफर्म प्राइस नहीं बता रहा क्योंकि जब ये मेरे पास आया अभी प्राइस की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। प्राइस की इन्फॉर्मेशन आएगी हमारे पास तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक अपडेट कर दूंगा, आप वहां चेक कर सकते हो। अब इसका जरा डब्बा खोल लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा सुंदर सा बॉक्स है और intel Motherboard ऑब्वियसली। सबसे पहले निकल जाता है हमारा Motherboard, कुछ ऐसी लुक है इसकी, इस पर भी बाद में आते हैं। एक हमारे को यहाँ पे यूजर गाइड मिल जाएगी और एक हमारे को इंस्टॉलेशन गाइड मिल जाएगी। और ये यूजर गाइड और इंस्टॉलेशन गाइड भाई बिल्कुल पढ़ लेना, Motherboard के केस में बहुत जरूरी होती है। तो जैसे हमारा वाईफाई वाला Motherboard है तो वाईफाई एंटीनाज मिल जाते हैं, साटा केबल्स मिल जाएंगे हमारे को, और एक कोई रिवॉर्ड प्रोग्राम चल रहा होगा इनका, वो ज्वाइन कर लेना। बाकी यहाँ पे कुछ स्टिकर वगैरह और दूसरी पुस्तकें हमारे को मिल जाती है जो किसी काम की नहीं है। और एक ड्राइवर इंस्टॉलेशन की डिस्क मिल जाएगी। ये मुझे नहीं पता भाई क्यों दे रहे हैं आज की रेट में, ऑनलाइन निकाल लेते हैं सब, देनी है तो पेन ड्राइव वेन ड्राइव दो। और एक हमारे को यहाँ पे स्क्रू किट मिल जाती है, दो हमारे यहाँ पे एम डॉट टू के क्लिप मिल जाते हैं जो हमारे एस एस डी लगाने के काम आते हैं, और एक यहाँ पे हमारे को msi का बैज मिल जाता है। तो गाइस बस डब्बे में हमारा कुछ बस यही सामान था। तो अब सीधा अपने यहाँ पे Motherboard पे आ जाते हैं और पहली लुक में Motherboard बताऊं भाई बहुत सुंदर है। वैसे जो हमारा Motherboard है ये B560 mortar जो पुरानी जनरेशन वाला था उसी का ही सक्सेसर है, तो लुक्स वगैरह तो सेम है, बट देखा जाए तो लुक्स है बहुत प्रीमियम। और यार मैं कोशिश करूंगा कि Motherboard की वीडियो ना जितनी सिंपल हो सके उतनी रखने की, कुछ ज्यादा ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं दूंगा जो एक एंड यूजर के लिए किसी काम की नहीं होती। बहुत ज्यादा टेक्निकल नहीं होने वाला मैं इस वीडियो में। ये बेसिकली ओवरव्यू वाली वीडियो है, वो भी इसलिए बना रहा हूं क्योंकि जब पीसी बिल्ड वगैरह होगी तो उसमें अगर ये चिपसेट वाला Motherboard होगा तो उसमें इंफॉर्मेशन ना देके मैं ये वीडियो रेफर कर सकता हूं ताकि आप ये देख लो। सबसे पहले वीआरएम हीट सिंक की बात कर लेते हैं। काफी बढ़िया हीट सिंक लग रही है मेरे को। बाकी जो टेम्परेचर्स वगैरह की टेस्टिंग है कुछ है वो हम किसी बिल्ड वाली वीडियो में करेंगे डेफिनेटली। और ये हमारा माइक्रो एटीएक्स फॉर्म फैक्टर में आता है, और जिसको फॉर्म फैक्टर वगैरह नहीं पता आप गूगल कर लेना। Motherboard के ना अलग अलग साइजेस होते हैं, ये वाला माइक्रो एटीएक्स है, ऐसे अलग अलग साइजेस और होते हैं, तो आप उसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हो, कोई ऐसी कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है। और जो इसकी वीआरएम है वो 12 ड्यूअल रेल पावर सिस्टम के साथ आती है। मतलब अगर मैं सिंपल भाषा में बताऊं तो अच्छे से अच्छा प्रोसेसर भी आप इसके अंदर लगा सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत नहीं होने वाली। बट वही बात है, I three, I five, even I seven वाले तो ये वाला Motherboard कंसीडर करेंगे, i9 वाला तो डेफिनेटली Z690 के लिए जाने वाले हैं, तो उनको तो ऑब्वियसली मैं सजेस्ट करूंगा भी नहीं। और ये Motherboard आता है हमारा वाईफाई 6 एंड ब्लूटूथ वर्जन 5.2 के साथ, और इस Motherboard में हमारे को मल्टी जीपीयू का भी सपोर्ट मिल जाएगा। अब आ जाते हैं Motherboard के मेन मेन स्लॉट्स के ऊपर। सबसे पहले रैम स्लॉट्स के ऊपर आ जाते हैं। चार हमारे को यहाँ पे रैम स्लॉट मिल जाएंगे जो हमारे maximum one twenty eight GB D D R four thirty two hundred megahertz clock speed वाले रैम सपोर्ट करेंगे। और हाँ, ओवरक्लॉकिंग भी सपोर्टेड है इस Motherboard में, तो आप इसमें रैम ओवरक्लॉक भी कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
दो हमारे को पीसीआई स्लॉट मिल जाएंगे, जो ऊपर वाला है वो है पीसीआई 4.0 X16 वाला और जो नीचे वाला है पीसीआई 3.0 X4 वाला। इसलिए जब भी हम ग्राफिक्स कार्ड लगाते हैं वो ऊपर वाले स्लॉट में लगाते हैं, उसमें ज्यादा लेंस का सपोर्ट होता है। और यहाँ पे एक छोटा पीसीआई 3.0 का भी स्लॉट मिल जाएगा। और इसके अंदर हमारे को छह साटा स्लॉट्स मिलते हैं, दो आपको नीचे की साइड मिल जाएंगे और चार यहाँ पे राइट साइड मिल जाते हैं। और दो यहाँ पे हमारे को एम डॉट टू के स्लॉट मिल जाते हैं जो 4.0 X4 वाले हैं हमारे। तो जेन फोर वाली एसएसडी आप इसमें आराम से लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और जो एम डॉट टू स्लॉट के ऊपर हीट सिंक यूज हुई है, ये शील्ड फ्रॉजर कह रहा है msi, मतलब कि यहाँ पे अच्छे थर्मल्स मिलेंगे हमारे एम डॉट टू के भी, क्योंकि जितनी अच्छी एसएसडी लगाते हैं तो डेफिनेटली इसके टेम्परेचर ज्यादा होते हैं, तो उसके लिए हमारी एम डॉट टू की हीट सिंक अच्छी होनी चाहिए। और एक अच्छी चीज लगी मेरे को, यहाँ पे हमारे को यूएसबी सी का कनेक्टर भी मिल जाता है, क्योंकि जितने हमारे लेटेस्ट कैबिनेट्स आ रहे हैं वो यूएसबी सी पोर्ट के साथ आते हैं और यहाँ पे आपको यूएसबी सी का भी कनेक्टर मिल जाएगा, तो ये भी एक अच्छी चीज है। अब आ जाते हैं इस Motherboard के लास्ट पार्ट के ऊपर, जो कि हमारे आईओ पोर्ट्स। ऊपर से स्टार्ट करते हैं, चार हमारे को यूएसबी 2.0 के पोर्ट मिल जाएंगे, एक एचडीएमआई 2.1 का पोर्ट मिलता है और एक डिस्प्ले पोर्ट 1.4 का पोर्ट मिलता है। ये दोनों के दोनों पोर्ट हमारे 4K 60 हर्ट्ज तक सपोर्ट करते हैं, तो अगर आपको आई जीपीयू से आउटपुट चाहिए तो आप इस Motherboard से ले सकते हो। फिर नीचे आपको एक USB C 3.2 Gen 2 X2 वाला पोर्ट मिलता है जो 20 जीबीपीएस वाला है। उसके बाद हमारे को तीन USB type A 3.2 Gen 2 वाले पोर्ट मिलते हैं जो हमारे 10 जीबीपीएस वाले हैं। एक 2.5G लैन पोर्ट मिल जाएगा जो हमारा RJ45 वाला है। दो यहाँ पे हमारे को वाईफाई एंटीना के पोर्ट मिल जाएंगे जो शुरू में मैंने आपको वाईफाई दिखाए थे, और बाकी नीचे आपको सारे ऑडियो पोर्ट्स मिल जाएंगे। तो पोर्ट्स के मामले में भाई Motherboard डिसअपॉइंट नहीं कर रहा है, यहाँ पे काफी अच्छे खासे पोर्ट्स यहाँ पे मिलते हैं हमारे को। तो बस यही था इस Motherboard का ओवरव्यू, जो मेन मेन नॉलेज मैंने आपको देनी थी। इसके अलावा और डिटेल में जाऊं और कॉम्प्लिकेटेड करूं वो सही नहीं रहेगा। तो डेफिनेटली कोई बजट बिल्ड करेंगे चैनल पे intel के 12 जनरेशन प्रोसेसर के साथ, तो वहां पे हम Motherboard यूज करने वाले हैं। तो इसकी इन्फॉर्मेशन हम पहले आपको दे चुके हैं, वहां पे वीडियो में नहीं बताएंगे। वीडियो को लाइक मार देना, कमेंट कर देना कुछ सजेशन क्वेरी या कुछ भी आपको चाहिए, और बाकी शेयर कर सकते हो अगर आपके मन में श्रद्धा है अपने दोस्तों के साथ। श्रद्धा, श्रद्धा वाली श्रद्धा, दूसरी श्रद्धा नहीं, चैनल के प्रति श्रद्धा। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।